हेलो दोस्तो, गुड मॉर्णिंग, एक बार फिर बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल पे और मैं आपकी होस्ट डॉक्टर सीमा तिवारी एक बार फिर आपके लिए लेके आगी हूँ, बहुत ही हेल्पफुल वीडियो और आज के इस वीडियो में मैंने बालविकास एवं सिक्षण सास्तर से सम्मंदित पार्ट टू महादपुन क्वेशिन की सीरीज को शामिल किया है जो की प्रिवियस्वी हैल्ड क्वेशिन पेपर में पूछे जा चुके हैं सिर्फो सिर्फो उनी क्वेशिन की सीरीज लेके हम आपके लिए आगे हैं दोस्तों कि अगर आप किसी कॉम्टेटिव एक्वेशिन की प्रिप्रेशन कर रहे हैं तो उसमें भी आपको बाल विकास एवं सिक्षा सास्तर से सम्मंदित 9-10 क्वेशिन हर एक्वेशिन में पूछे जाते हैं जादा क्वेशिन भी आपको देखने को मिलते हैं इस टॉपिक से तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं सबी महातुपून क्वेशिन की सीरीज तो वीडियो को पूरा पूरा और लास्ट तक जरूर देखेगा तो लेट स्टार्ड विट क्वेशिन नमर वान निमले कित में से कौन सा मनोविज्ञान का संप्रिदाई विचार ब्लैक बॉक्स थियोरी के नाम से भी जाना जाता है तो तो गरिक्ट आप सबी ने गैसी कर लिया होगा आप्शन नमर वन यहां पे सही है ब्योहारवाद के नाम से इसे जाना जाता है दोस्तों ब्योहारवाद ब्योहारवाद के प्रवर्तक जो है वो है जॉन बी वाट्सन आप सभी को पिता है कि जॉन बी वाट्सन को ब्योहारवाद के संस्थापक के रूप में जाना जाता है 1913 में जॉन होपिकन्स विश्विध्याले में इन्होंने इसके कोच की थी इसके बारे में बताया था संदिश्विध्य को इसके प्रवर तक की सापना कीती आ होच कीती इसके बारे में सबसे पहले बताया था फ़र्ण दिश्विध्योड जी को इसके प्रवर्तक की रूप में जाना जाता है दोस्तों सननशनावाद के नमर त्री पे देखे प्रकारिवाद है प्रकारिवाद से related question पहले भी हमने आपको प्रिवेस वीडियो में करा दिया है कि बिलियम जेम्स को प्रकारिवाद के प्रवर्तक के रूप में जाना जाता है और लास्ट में जो option है वो तो आप सभी को पत यहीं आपको सही तैयारी करने का तरीका होता है मूब करते हैं हम next question की ओर कि निम्लिक्षित में से कौन सा अच्छे मान से स्वास्ते का लक्षन नहीं है which of the following is not the characteristic of good mental health and correct answer is option number 4 यानि की असहन शेलता means intolerance जी हाँ दोस्तों जो एक healthy individual होता है आप सभी को पता है तो वो होता है physically, mentally and socially fit और अगर हम बात करें कि आप कितना भी physically fit है और mentally नहीं fit है आपके जो विचार है वो अच्छे नहीं है आप अंदर से positive नहीं है, negativity से बढ़े है, depression में है, over anxiety के शिकार है तो आप एक अच्छे healthy individual के दाइरे में बिलकुल नहीं आते है तो बहुत ही अच्छा question पूछा गया है कि मानसिक स्वास्तिका लक्षण निम्द में से कौन सा नहीं है तो आपको बताना है कि कौन सा ऐसा criteria है जो कि बताता है कि आप यह ऐसा feature है जो mentally healthy individuals में नहीं होना चाहिए यह आपको बताना है तो देखिए ability to adjust mental health का feature होता है बिलकुल समायोजन की योगिता किसी भी परिसेती में problem आ जाए तो आपको समायोजन की छमता होनी चाहिए यह mental health का feature है नमबर टू सम्मेगात्मक परिपकोता यानि कि emotional maturity बिलकुल mental health में आता है यह point यह feature आता है क्योंकि emotionally mature होना बहुत जरूरी है सम्मेगात्मक रूप से परिपकोना बहुत जरूरी है ताकि कि कितनी भी cutting परिसेती आ जाए विशम परिसेती आ जाए या कितनी भी प्रतिकूल परिसेती आप बन जाए तो या आपको जीवन में हार का सामना पढ़ जाए तो अगर आप emotionally mature नहीं है तो आप जो है कहीं न कहीं आप problem में आ सकते हैं तो सम्मेगात्मक परिपकोता भी जो है वो बहुत जरूरी है self confidence तो success of key आप कह सकते हैं hard work के साथ self confidence is the success to a success key to success यानि कि सफलता की कुणजी ही है आतनों विश्वास यानि कि जब आप खुद से ही विश्वास नहीं है आपको ही अपने talent पर विश्वास नहीं है आप खुद अपने को किसी भी काम को करने के काबिल नहीं समझते हैं तो दुनिया आप पर विश्वास कैसे करेगी दोस्तो तो self confidence तो बहुत ही जादा जरूरी है अगर आप किसी भी exam के preparation कर रहे हैं, किसी भी condition में अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो कैसे भी सिती आ जाये तो self confidence से काम लेना चाहिए और जरूर उस समस्या का हल आपको मिल जाएगा और आप सफर लोंगे तो last option जो है देखिए कि intolerance यानि कि असहनशेरता, tolerate ना करने की छमता तो दोस्तों बताईए यही है correct answer और यही है वो feature जो कि mental health में विलकुल भी नहीं आता तो intolerance यानि कि tolerate नहीं कर पा रहे हैं, class में बच्चे जो होते हैं उनको भी आपस में tolerance की चमता होनी चाहिए, teachers में, staff में, working place में, public place में हम खड़े हैं तो हमें भूलना नहीं चाहिए कि हम अपने घर में नहीं है और हमें सब के साथ अच्छे से विएप करना है अगर rush जादा है तो हमें अपना weight करना है अपने number का उसके लिए लडाई जगरा नहीं करना है बहुत सी चीज़े, बहुत से example ऐसे हैं जो intolerance और tolerance को आपको से दोस्तों कि हमें tolerate करने की छंता हमारें अंदर होनी चाहिए तो यह intolerance यह एक mental health का feature बिल्कुल नहीं है मुख करते हैं हम next question की और की cattle संस्टिती मुक्त बुद्धी परिक्षन की मापनी first किसके लिए बनाई गए थी और देखे बहुत ही अच्छा important question है screen पे कि cattle culture free intelligence test का जो scale first था वो किसके लिए prepare किया गया था option number two यहां पे सही है four to eight years mental deficient person यानि कि चार से आठ वर्ष के मानसिक दूश्वारे व्यक्तियों के लिए यह scale first यूस किया गया था दोस्तो संस्कृति निस्पक्ष परिक्षन जिसे संस्कृति मुक्त परिक्षन भी कहा जाता है इस नाम से भी से जाना जाता है तो किसी भी जो व्यक्तिगत या सांस्कृतिक समूँ के लिए विस्सिस्ट ग्यान पर भरोसा किये बिना या बुद्धी या अन्य विशेश्ताओं काकलन करने के लिए तयार किया गया था ये परिक्षन और इसे अशाब्दिक परिक्षन के रूप में भी जाना जाता है नेक्सर पिरेशन देखें कि कौन सा रशनातमक्ता की प्रक्रिया के लिए सही तारकिक करम है ऐप्षन नमर थी यहाँ पर करेक्ट है प्रपरेशन यानि की प्लाइन और लेशे surprised by आता है वेरिफेशन है तो process of creativity के लिए जो logical order है वो है number 3 next question is asking निमने कितमे से कौन सा पत्क्रिया प्रिसूत अनुबंद से संबंदित नहीं है which of the following term is not related with operant conditioning theory और operant conditioning तो क्या होगा दोस्तों सही answer यहाँ पे option number one is correct here insight यानि कि अंतर द्रिस्टी is not correct here तो देखे दोस्तों correct answer is option number one तो देखे जो operant conditioning theory के अगर हम बात कर लें तो इसे skinner ने प्रतिपादित किया था B of skinner इसके प्रतिपादक है क्रिया प्रसूत का क्रिया प्रसूत अनुकूलन का सद्धान्त जो दिया गया था वो B of skinner जी के द्वारा दिया गया था और यह सिद्धान सकरात्मक प्रिणामों से मिलने वाले पुनर बलन पर बल देता है किस पर बल देता है देखे पुनर बलन पर बल देता है जो सीखने वाले की क्रिया को गति देने में सहयक होते हैं और आगर हम बताएं आपको simple words में बताएं तो क्या होता है कि यदि किसी भी क्रिया के बाद कोई बल प्रदान करने वाला उध्धीपन मिलता है तो उस क्रिया शक्ती में मृद्धी होती है तो इसे reinforcement theory भी कहते है और इस गया था तो यह यहां पे जो है operant conditioning का भाग नहीं है next question वे बच्चे जो बिबिन प्रकार की अधिगम समस्याओं से ग्रसित रहते हैं उनके लिए अधिगम अक्षम अधिगम अक्षम का मतनब क्या होगा देखिए disabled learning disabled word का प्रयोग सर्व प्रतम किस ने किया था learning disabled word was first used by option number two is correct here Samuel Kirk is correct answer okay next निम्लिकित में से कौन सा मनोवग्यानिक आत्मा निम्लिकित में से कौन सा मनोवग्यानिक आत्मा के विग्यान के रूप में मनोवग्यान का समर्थक नहीं है यानि कि यह options में से जो तीन मनोवग्यानिक है वो आत्मा के विग्यान के रूप में मनोवग्यान को मानते है लेकिन एक मनोवग्यानिक ऐसा है जो आत्मा के इसके लावा प्लीटो अरस्तु एवं डेकार्टेस जो है ये सभी बनो विज्ञान को जो है आत्मा के विज्ञान के रूप में जानते हैं नेक्स्ट देखें बनो विज्ञान की कौनसी शाखा में टेली पैती पुनर जन्म जैसे शेत्रों का देन किया जाता है तो option number 3 is correct here अतींद्री यानी की पैरा प्साइकोलोजी जो है यहाँ पे सही आंसर है कि इसी साखा में टेली पैती उनर जन्म जैसे शेत्रों का अध्यान किया जाता है जीन प्याजे के अनुसार बाला कौनसी अवस्था में परिकल्पनाओं को समझने की तथा तारकिक वाक्यों के आधार पर विचार करने की योग्यता प्राप्त कर लेता है तो option number 4 is correct here, 11 to 15 years जीन प्याजे का संग्यानात्मक सिद्धान्त के बारे में तो दोस्तों आपने सुनाई होगा कि जीन प्याजे ने व्यापक किस तर पर संग्यानात्मक विकास का अध्यान किया और इनके सिद्धान्त को विकासात्मक सिद्धान्त भी कहते हैं और इनके अनुसार जो बालक के वीतर संग्यान यानि की cognitive development होता है वो अनेके stages इसे होकर गुजरता है और इन ही stages को stage theory के नाम से भी जाना जाता है और चार stages के बारे में बताया था जीन प्याजे जीने दोस्तों आपको पता ही होगा अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था के नाम से जाना जाता है जिसमें बालक परिकलपणाओं को समझने की ततातार की क्वाक्यों क्याधार पर विचार करने की योगिता प्राप्त कर लेता है नेक्स्ट लास्ट क्वेशन ओम दा सीरीज इसी तरह के बाल विकास एवं सभी कॉम्टेटिव एक्जैम्स के पेपर फर्स्ट की प्रिपरेशन से रिलेटेड वीडियो लगातार हम आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल देन टेक केर गुडबाई